प्रतेक संबत्सर का अंतिम त्यवहार होता है यह त्यवहार चायत्र मास के कृष्ण प्रक्ष की प्रत्पदा को मनाये जाता है और उसके ठीक एक दिन पहले अर्थात फाल गुन शुकल पूर्णिमा को होली का दहन होता है पौरारिक मानेताओं के अंसार होली का दहन में हिर्यार्यकशक की बहन होली का जलकर भस्म हो गई इस से राक्षसों को बड़ा कश्ठू का वे गालियां देने लगे अप्षब्द कहने लगे धूल और किंचल उचालने लगे नशाखोरी करने लगे किंच दूसरी और देवताओं को बड़ी प्रसनता हुई और भे गले मिलने लगे एक दूसरे को मिठाई आँखी लाने लगे रंग अभीर गूलाल उड़ाने लगे आज भी यही चीज़ देखने को मिलती है इस वर्स की होली 21 मार्च गुरु वार को मनाई जाएगी अबिल राशे के लोग अपने अपने राशे के अनुसार rंग अभीर गूलाल इत्याद का प्रियोक करके लाभाणमित हो सकते हैं जैसे मेस और ब्रष्चिक राशे के लोग गहरे लाल रंग के अभीर गूलाल का प्रियोक करें ब्रिस और तुला रास के लोग श्वेट अर्थाद सफेट रंग के अबीर गुलाल या जल से होली खेने मिथुन और कन्या रास के लोग हलके हरे रंग से करक रास के लोग दूध या दूध के रंग से सिंग रास के लोग गुलाबी अर्थाद पिंक रंग से धनू और मीन के लोग हलके पीले रंग के अबीर गुलाल रंग आदिसे होली खेलें तो उनके लिए शुबकारी होगा और अंत में मकर और कुम्बर आश के लोग हलके नीले रंग के अबीर गुलाल रंग वस्त्र इत्यादिकार प्रयोग करके अपना जीवन सुखमे बना सकते हैं रंगोत्सो की एक देन पुर्व होली का दहन होता है इस वर्ष का होली का दहन बीस मार्च बुद्धवार को राक्तरी आठ बच के बारा मिनट के बाद होगा क्योंकि आठ बच के बारा मिनट तक भद्रा है होली का दहन और दिपावली वर्ष में ये दो विशेश अवसर होते हैं जिनमें हम कुछ अचूक साधनाय अचूक प्रयोग करके अपने कश्टों से छुटकारा पा सकते हैं और अपने आगामी दिनों को सुखमे और कश्ट रहित बना सकते हैं इस वर्ष के होली का दहन में यदि आप चाहें तो कुछ छोटे और सरल उपाए हैं जिनको करके अपने जीवन को सुखमे बना सकते हैं कश्टों से छुटकारा पा सकते हैं होली का पर पान फूल मिस्ठान चड़ा दे होली का दहन के समय सबेरे जाएं भस्म ले आएं और उस भस्म को लगाएं तो वर्ष भर किसी के तांतरिक प्रयोग से आपका कुछ नहीं पिकड़ेगा ठीक इसी प्रकार खड़ा नमक राई और लाल मिर्च अपने सिर से उतार कर जिस ब्यक्ति से आप अपना बचाओ करना चाहते हैं उस ब्यक्ति का नाम लेते हुए होली का में डाल दें तो फिर उस ब्यक्ति का किया हुआ या कराया हुआ किसी भी प्रकार का अनेस्ट आपक कुछ नहीं बिदाड़ पाएगा होलिका का भस्म होलिका दहन के अगले दिन यानि होली के दिन होलिका का भस्म शरीर पर मल करके असनान उसके बाद जल से असनान करें तो राव और शनी कृत समस्त दोस्ट और बाधायें दूर हो जाती है होली के दिन भगवान स्री विश्रू की सोट सोप्चार या पंचोप्चार विदी से पूजन करें ओम नमो भगवते वासुदेवायव मंत्र का अधिक सदिक जप करें तो मुक्ष के मार्ग प्रसस्त होते हैं अनन्त पुर्ण फल की प्राप्ति होती है स्री श्यूजी को होली का भस्म चढ़ा करके मनुवांचित फल प्राप्त कर सकते हैं और अन्त में होली के दिन शुपच असपस और आम्र मंजरी खाने से वर्स भर शुभ फल की प्राप्ति होती है सबको होली की बहुत-बहुत सुपकान